Hey guys, welcome back to my channel. So आज का वीडियो मेरी उन सारी सिस्टर के लिए है जो वेट गेन करना चाहती है। तो मैं आप लोगों के साथ कुछ टिप्स SHARE करूंगी और बजट फ्रेंडली diet, इस diet को फॉलो करके इजीली आप अपना वेट को गेन कर सकते हो। और वेट गेन ना होने का ना एक रीज़न हम लोग खुद होते हैं, क्योंकि हम लोग सोचते हैं वेट गेन करना है मतलब सब कुछ खा सकते हैं, और खाने के बाद अगर रिजल्ट ना मिले तो फिर हम लोग क्या करते हैं, स्ट्रेस लेते हैं, जिसके कारण हमारे वेट गेन ना होने का रीज़न वही होता है। क्योंकि वेट गेन अगर आप करना चाहते हो तो स्ट्रेस को दूर रखो, क्योंकि आपके बॉडी में कोई भी खाना जब खाते हो लगता नहीं है, तो स्ट्रेस नहीं लेना है, आपको दिमाग को एकदम शांत रखना है। और आपको खाना क्या खाना है वो तो मैं आज SHARE कर ही रही हूँ। तो चलो जाके देखते ब्रेकफास्ट में क्या है।
सुबह उठते ही खाली पेट एक गिलास पानी, पानी आपको नॉर्मल टेम्परेचर का लेना है। उसके बाद कोई सा भी ड्राई फ्रूट और थोड़ा सा गुड़, इन सबको आपको अच्छे से च्यूइंग करके चबा चबा के खाना है। उसके बाद आपको एक गिलास पानी पीना है, पर पानी जब भी पियोगे आप एकदम घटक से नहीं पीना है, आपको थोड़ा थोड़ा करके पानी रुक रुक के पीना है। आप सुबह उठते ही रोज़ इस रूटीन को फॉलो करेंगे खाली पेट में, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट स्टेप है आपका मॉर्निंग का। सो गाइस, मॉर्निंग में हमेशा आप ध्यान रखना कि आपके मॉर्निंग का जो ब्रेकफास्ट हो वो हेवी हो, वो फीलिंग हो, ज़्यादा से ज़्यादा कार्ब्स हो, प्रोटीन हो और कैलोरी हो, और आपको ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी दे। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ ओवरनाइट सोक किया हुआ मूंग दाल और ओट्स का चीला। बहुत ही सिंपल है, दोनों को अच्छे से ब्लेंड करना है। थोड़ा सा मैंने यहाँ पे ग्रीन चिली और थोड़ा सा लहसुन का दो कली दिया है। उसके बाद जो भी वेजिटेबल आपके पास अवेलेबल होगा वो कट करके आप दे दो। उसके बाद थोड़ा सा नमक और हल्दी, that's it, हो गया आपका चीला। सो गाइस, मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट के लिए आप आलू का पराठा, मूली का पराठा या फिर प्याज का पराठा, कोई भी पराठा हो जो घर पे बना हो वो आप ले सकते हो, जिसमें हाई प्रोटीन हो, कार्ब्स हो, कैलोरी हो, जो आपका वेट को गेन करने के लिए हेल्प करे। ऑयल के जगह आप घी और बटर का यूज़ कर सकते हो। आप वेट गेन करने के लिए अपने diet पे बहुत ज़्यादा ऑयली फूड को ऐड मत करना, क्योंकि वो आपका स्टमक को डिस्टर्ब करेगा, आपको मेटाबॉलिज्म को स्लो करेगा और डाइजेस्ट भी आपको अच्छे से नहीं होगा, तो अच्छे से आपको वेट गेन भी नहीं देगा। यहाँ पे मैंने दही पे शुगर को स्किप कर रही हूँ क्योंकि मैं शुगर नहीं लेती हूँ। आप लोग इसको ऐड कर सकते हो क्योंकि आपको तो वेट गेन करना है। सो रेडी हो गया मेरा यम्मी सा ब्रेकफास्ट। बहुत ही इजी है, सिंपल है और बहुत ही टेस्टी भी है। सो मॉर्निंग पे आप दो एग को अपने diet पे ज़रूर इंक्लूड करना।
एक बॉयल खाओ या फिर आप पोच खाओ, पर दो एग को आप फुल खाना। यहाँ पे मैं एक ले रही हूँ क्योंकि मेरे पास सिर्फ दो ही एग था और एक मेरा डॉग खाएगा, इसलिए मैंने उसको रख दिया। जब भी आप खाना खाओ, खाना को अच्छे से चबा के थोड़ा सा वक्त लेके आपको खाना को खाना है, ताकि आप जब खाना खाओगे तो अच्छे से आपको बॉडी पे वो एब्जॉर्ब हो सके। और मेरा चीला बहुत ज़्यादा टेस्टी बना था, आप लोग इसको ट्राई करना, आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगेगा। लोगों को लगता है कि वेट लॉस करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है, बट नहीं, वेट गेन करना उससे भी ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है, क्योंकि वेट गेन का जो प्रोसेस है बहुत ज़्यादा स्लो होता है, धीरे धीरे होता है। मॉर्निंग का ब्रेकफास्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत कोई स्किप कर देता है, इसको कभी भी स्किप मत करना। अच्छे से टाइम लेके अपने ब्रेकफास्ट को खाना और हर रोज़ डिफरेंट डिफरेंट ब्रेकफास्ट को ट्राई करना। वेट गेन आपका बहुत ही ईजीली हो जाएगा अगर आप अपना टाइमिंग को, अपने ब्रेकफास्ट को मेंटेन रखोगे। तो ब्रेकफास्ट आप ज़रूर करना, बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्रेकफास्ट के बाद फिर आपको दो ढाई घंटे बाद कोई सा भी एक फ्रूट लेना है, सीजनेबल फ्रूट जो भी आपके घर पे अवेलेबल हो। अभी समर टाइम है तो तरबूज रहता है, मैंगो रहता है, लीचू रहता है, तो कुछ भी रहेगा वो आप ले सकते हो। मैंगो से आपका वेट बहुत अच्छे से गेन होता है क्योंकि हाई कैलोरी रहता है और हेल्दी वे में आपका वेट को गेन होता है। सो, यहाँ पे मैं थोड़ा सा तरबूज लूँगी, थोड़ा सा मैंगो, दोनों को कट करके मैं एक सैलड जैसा बना लूँगी, उसके बाद मैं खा लूँगी। कभी कभी मिक्स करके ऐसा खा लेती हूँ, मुझे अच्छा लगता है, आपको जैसा लगता है आप खा सकते हो। आप बनाना खा सकते हो, बनाना बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है और वेट गेन करने के लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। आप ये सारे चीज़ को आप अपने डाइट पे इंक्लूड करो। आप चीकू खा सकते हो, चीकू बहुत ज़्यादा स्वीट होता है, बहुत ज़्यादा हाई कैलोरी रहता है, जो आपको वेट गेन करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प भी करता है। अगर आपको वेट गेन करना है तो आधा घंटा एक घंटा पहले आपको पानी नहीं पीना है खाने से पहले, क्योंकि पेट भर जाता है, उसके बाद आप अच्छे से अपना मील नहीं ले पाते हो, जिसके कारण जितना बॉडी पे आपको मील जाना चाहिए उतना आप नहीं ले पाते हो, क्योंकि पानी से आपका पेट ऑलरेडी भरा हुआ रहता है। तो पानी पीना है आपको खाने के आधा घंटे बाद और अच्छे से अपने मील को पूरा कंप्लीट करना है। जितना क्वांटिटी में आप खा सकते हो उतना क्वांटिटी में अच्छे से अपना कार्ब्स, प्रोटीन, फाइबर हर एक चीज़ आपके प्लेट में होना चाहिए और वो आपके बॉडी को वेट गेन करने में हेल्प करेगा। अगर आपको वेट गेन करना है, बहुत ज़्यादा सीरियस हो तो जिम आज ही ज्वाइन करो। ठीक ही सुना आपने, क्योंकि वेट ट्रेनिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है वेट गेन करने के लिए। वेट ट्रेनिंग से आपका मसल पे वर्क करता है, आपको भूख लगती है, आप जितना कैलोरी बर्न करते हो उससे डबल कैलोरी आप अपना बॉडी पे इंटेक करते हो और वो सारे खाना आपके बॉडी पे लगता है, आपका वेट गेन होता है, आपका बॉडी में वो शो होता है।
जब भी आप जा रहे हो जिम पे, आप अपने ट्रेनर से बात करो कि आपको वेट ट्रेनिंग कराए वेट गेन करने के लिए, क्योंकि वेट गेन करने के लिए अलग से एक्सरसाइज होता है, वो आपका ट्रेनर ही आपको बताएगा। विदाउट ट्रेनर वेट ट्रेनिंग मत करना, उससे आप बहुत ज़्यादा इंजरी हो सकता है। तो ट्रेनिंग लो आप एटलीस्ट तीन से चार महीना, आपका वेट गेन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा, बहुत अच्छा रिजल्ट आपका बॉडी पे बहुत जल्दी शो करेगा। सो अपने रूटीन पे वर्कआउट को ज़रूर इंक्लूड करो। सो, कुछ इस तरीके से आपका लंच का प्लेट होना चाहिए, थोड़ा सा फाइबर, प्रोटीन, कार्ब्स, कैलोरी हर एक चीज़ होना चाहिए और घर का खाना। यहाँ पे मैंने पनीर का सब्ज़ी लिया है, दाल लिया है, थोड़ा सा सैलेड लिया है और थोड़ा सा चावल के ऊपर मैंने घी ऐड किया है। That's it. घर का सिंपल सा खाना है जो कि बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली भी है। हर कोई टीनेज, पीजी में रहते हैं, हॉस्टल में रहते हैं, हर कोई फॉलो कर सकते हैं। और आज का diet ही मेरा बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली भी है, तो आप लोग इजीली फॉलो भी कर सकते हो। घर पे आपकी अम्मी जो भी बना रही है वो सारे चीज़ आप खाओ, वो आपके वेट गेन करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। या फिर आप हॉस्टल, पीजी या फिर मेरे तरह अकेले रहते हो तो बना के खा लो। तो रेडी हो गया ना हमारा यम्मी सा लंच। आप अपने diet पे हेल्दी फैट को ऐड करें, जैसे कि पोटैटो हो गया, रेड मीट हो गया। रेड मीट रोज़ मत खाना, हफ्ते में एक से दो दिन खाना चलेगा। उसके बाद आप फिश को ऐड करना। आप एवोकाडो अगर खा सकते हो तो खाना, क्योंकि वो थोड़ा सा एक्सपेंसिव है तो उतना तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगी, बट अगर अफोर्ड कर सकते हो तो आप खा लेना। डार्क चॉकलेट खा सकते हो, वो भी एक हेल्दी फैट है और वेट गेन करने में भी आपको हेल्प करता है। घर का खाना खाओ, राजमा खाओ, बहुत सारा दाल होता है जो बहुत ज़्यादा हाई प्रोटीन देता है, वो आप खा सकते हो। आप अपने diet पे छत्तू का शरबत को भी ऐड कर सकते हो, आपको वेट गेन करने में हेल्प करेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा हाई प्रोटीन होता है और समर के टाइम पे तो बॉडी को कूल भी रखता है। तो इसको ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा वेट गेन करने में। वेट गेन करने के लिए बेस्ट रहता है शाम के टाइम पे, वो है स्मूथी, क्योंकि शाम के टाइम पे बाहर का हम लोग कुछ ना कुछ खा लेते हैं जिससे हमारे वेट गेन भी नहीं होता है और स्किन भी डैमेज होता है। आप स्मूथी ले सकते हो। यहाँ पे मैं बनाना स्मूथी बना रही हूँ। यहाँ पे बनाना, दूध, थोड़ा सा आलमंड, थोड़ा सा अखरोट और थोड़ा सा मैंने खजूर ले लिया है। सबको मिक्स कर लेना है। चॉकलेट सिरप थोड़ा सा दे देंगे ताकि और ज़्यादा टेस्टी हो जाए और बहुत अच्छे से हाई प्रोटीन हाई कैलोरी एक स्मूथी रेडी हो गया।
आप मैंगो स्मूथी भी ले सकते हो, स्ट्रॉबेरी भी ले सकते हो। अभी मैंगो का सीज़न है तो ट्राई करना। और बन गया आपका एक टेस्टी सा स्मूथी। आपको बहुत लॉन्ग टाइम तक फूल तो रखेगा, उसके साथ साथ टेस्टी तो ही, साथ ही साथ में आपकी स्किन का क्वालिटी भी बहुत अच्छे से इम्प्रूव होगा। वेट गेन के साथ स्किन का टेक्सचर भी अच्छा होगा। ओवरऑल लुक आप बहुत ज़्यादा प्रिटी और ब्यूटीफुल लगोगे। कुछ इस तरीके से हमारे डिनर प्लेट देखना चाहिए, जहाँ पे मैंने थोड़ा सा राइस ऐड किया है, दो रोटी, थोड़ा सा चिकन एज ए प्रोटीन और थोड़ा सा फाइबर सैलड। ये हो गई कंप्लीट एक प्लेट जो बहुत ज़्यादा सिंपल है, घर का खाना है, एक हाई प्रोटीन diet है नाइट के टाइम पे, जो आपको बहुत अच्छे से वेट गेन करने के लिए हेल्प करता है। और हम सब के घर पे ऐसा सिंपल सा डिनर बनता ही है, तो कोई टेंशन की बात ही नहीं है, क्योंकि बजट फ्रेंडली भी तो है, कोई तामझाम नहीं है। आपके डिनर का टाइम होना चाहिए सात से आठ के बीच पे, या फिर मैक्स टू मैक्स आठ से नौ के बीच में, उससे ज़्यादा नहीं। डिनर आप अच्छे से करो, उसमें थोड़ा सा रोटी के साथ चावल ऐड करो, या अगर आपको रोटी नहीं खाना होता है तो चावल की क्वांटिटी आपका ज़्यादा होना चाहिए, या फिर चावल नहीं खाना है तो रोटी का क्वांटिटी आपको ज़्यादा होना चाहिए। चावल का आटा का रोटी भी खा सकते हो, वो भी आपको वेट गेन करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। काबुली चना का आप सब्ज़ी ले सकते हो, वो भी बहुत अच्छा होता है, हाई प्रोटीन रहता है। ये छोटे-छोटे से चीज़ आपको ध्यान रखना है। वैसे भी हमारे घर पे हमारे मम्मी ये सारी चीज़ बनाती रहती है, तो वो सारे चीज़ को आपको अपने प्लेट पे ऐड करना है, फिर इसको टाइम से आपको सही से खाना है, क्योंकि हमारे घर पे ये सारे चीज़ अवेलेबल भी रहता है और बहुत ज़्यादा बजट फ्रेंडली diet भी है, तो आप इजीली इसको फॉलो कर सकते हो। घर का खाना खाओगे आपको मेटाबॉलिज्म बहुत फास्ट वर्क करेगा, उतना ही ज़्यादा फास्ट आपको वेट गेन में भी हेल्प करेगा। सो गाइस, वेट गेन करना एक स्लो प्रोसेस है, तो आपको अपने ऊपर सब्र रखना है, अपने diet पे फोकस करना है, स्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना है, अपने स्लीपिंग पैटर्न को आपको ठीक करना है और आपका diet का टाइमिंग भी आपका ठीक होना चाहिए। इस छोटी सी सिंपल सी टिप्स को आपको फॉलो करना है।
सो गाइज आई होप कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है। एंड आप लोगों को अगर वेट लॉस करने का भी diet चाहिए तो वो भी मुझे बताना, वो भी मैं आप लोगों के साथ SHARE करूंगी। और वीडियो अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को LIKE भी करना है, SHARE भी करना है अपने दोस्तों के साथ, ताकि उन लोगों को भी हेल्प हो सके। और मेरे चैनल पे जो न्यू हो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑन कर देना, ताकि आपकी आप ही जब भी वीडियो अपलोड करे आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए और आप लोग वीडियो देख सको। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो आप लोग खुश रहो, अच्छे से रहो और हेल्दी रहो। बाय।